हम कर रहे हैं इलेवेंथ होम साइंस का चैप्टर नंबर टेन, विविध संदर्भों में सरोकार और आवश्यकताएँ। हम इसका ग भाग कर रहे हैं जो कि है संसाधन उपलब्धता और प्रबंधन। पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि जो समय है और गतिविधि है, इसकी योजना के अलग अलग चरण कौन कौन से हैं, स्टेप्स कौन कौन से हैं। हमने कुछ इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ की थी, बहुत इंटरेस्टिंग थी। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबने वो एक्टिविटीज़ कंप्लीट कर ली होंगी, क्योंकि वो एक्टिविटीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बल्कि आपकी रूटीन लाइफ के लिए। स्टूडेंट्स, आपसे एग्जाम्स में भी पूछा जा सकता है कि अपना एक डेली का टाइम टेबल रेडी कीजिए या ईयरली प्लान बनाइए, तो वो एक्टिविटीज़ प्लीज़ आप मत छोड़िए। आज हम बात करेंगे समय प्रबंधन की स्थितियों की, यानी कौन-कौन से टूल्स हैं टाइम मैनेजमेंट के। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले नंबर पे है चरम भार अवधि, यानी कि पीक लोड पीरियड। क्या होता है ये पीक लोड पीरियड बच्चों? किसी निर्दिष्ट अवधि में काम के अधिकतम बोझ को चरम भार अवधि कहते हैं। आप इसको सिंपल सी लैंग्वेज में इतना समझ लीजिए कि कई बार पूरे दिन में एक ऐसा टाइम पीरियड आता है, थोड़ा सा हो चाहे थोड़ा बड़ा हो, जब हमारे ऊपर वर्क का प्रेशर सबसे ज़्यादा होता है। अगर हम आपकी मदर की बात करें, अपनी मम्मा का एग्जाम्पल लें, तो उनके लिए जो मॉर्निंग आवर्स होते हैं वो उनका चरम भार अवधि होती है, यानी कि उनका पीक लोड पीरियड होता है, यानी जब उनके पास काम का बोझ सबसे अधिक होता है। सुबह उनको उठकर नहाना धोना होता है, पूजा करनी होती है, किचन का काम करना होता है, बच्चों को स्कूल के लिए रेडी करना होता है, बच्चों का ब्रेकफास्ट बनाना होता है, हस्बैंड के लिए ब्रेकफास्ट बनाना होता है, खुद का ब्रेकफास्ट करना होता है, घर की साफ सफाई पे ध्यान देना होता है। यानी ये वो समय होता है जब सारे काम एकदम से एक साथ आ जाते हैं, इसे हम कहते हैं पीक लोड पीरियड। या फिर हम बात करें स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट का पीक लोड पीरियड क्या होता है, जल्दी से आप बताइए। आपको कब ऐसा लगता है कि इतने सारे काम मैं क्या करूं और क्या ना करूं? आपके होते हैं जब ईयरली एग्जाम्स, जब आपके एनुअल एग्जाम होते हैं, आपको ये सब्जेक्ट भी पढ़ना होता है, वो भी पढ़ना होता है, सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं, तो वो आपका होता है पीक लोड पीरियड, यानी कि चरम भार अवधि। अब हम बात कर रहे हैं कार्य वक्र की, है ना, वर्क कर्व जिसे हम बोलते हैं। देखिए, ये हमारा वर्क कर्व है। पहले मैं आपको इसे डिटेल से समझा देती हूँ, फिर हम इस पर दोबारा आएंगे कि ये ए बी सी पॉइंट कौन से हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम्स में पूछा जाएगा। वर्क कर्व यानी कार्यवक्र क्या होता है, या चरम भार अवधि क्या होती है, या समय प्रबंधन की स्थितियां कौन-कौन सी हैं। क्या होता है वर्क कर्व? समय अनुसार कार्य देखने का एक साधन है। देखिए, ए से बी कार्य के लिए स्फूर्ति पैदा करने की अवधि है, सी अधिकतम क्षमता है, और स्थिरता की स्थिति है, और डी थकान के कारण अधिकतम गिरावट है। देखिए ये हम एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप स्कूल गए तो स्कूल में जब आपका फर्स्ट पीरियड होता है आप फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, आप में इंटरेस्ट पूरा होता है, ऊर्जा स्फूर्ति सब भर भर के होती है ना। तो जैसे ही आप स्टडी करना शुरू करते हैं, आप पूरे मन लगा के लगाव से पढ़ना शुरू करते हैं और खूब अच्छे से स्टडी करते हैं। तो जहाँ से आपने शुरू किया ये ए है, उसके बाद आपका बी पॉइंट आ गया। फिर पढ़ते पढ़ते आपको ऐसा लगता है कि बस अब मेरे से ज़्यादा पढ़ाई नहीं हो रही, या अब मैं स्टडीज़ ज़्यादा नहीं कर सकता, मेरी एनर्जी ख़त्म हो रही है, अब मुझे एक ब्रेक चाहिए। तो ये हमारा पॉइंट होता है लगभग सी। अब यहाँ पे आपने अंतराल यानी कि ब्रेक ले लिया। ब्रेक क्यों ज़रूरी होता है? ताकि हमें मानसिक थकान ना हो, हम बोर ना हो, इसलिए ब्रेक बहुत ज़रूरी है। जब हम ब्रेक लेते हैं तो उसके बाद हम और अच्छी एनर्जी से अधिक कार्य कर पाते हैं, इसलिए हमारे टाइम ड्यूरेशन में ब्रेक यानी अंतराल बहुत ज़रूरी है। फिर चाहे वो घर में हो, ऑफिस में हो, किसी कंपनी में हो, किसी मजदूर के लिए हो या किसी स्टूडेंट के लिए हो, सबके लिए ये अंतराल बहुत ज़रूरी है। अब आपने ये अंतराल ले लिया, अंतराल से मेरा आशय है आपकी जो रिसेस होती है 20-25 मिनट की, 15-20 मिनट की, जो भी इसका टाइम होता है। उसके बाद आपने फिर से काम करना शुरू किया फुल एनर्जी के साथ। अब जैसे जैसे आपका घर जाने का टाइम हो रहा है, आपकी एनर्जी लेवल बिल्कुल डाउन होता जा रहा है और अब आपको लग रहा है बस अब तो छुट्टी हो ही जानी चाहिए, तो उसे हमने कहा है डी। तो यहाँ से जब हमने शुरू किया ए, बी, जब हमें ब्रेक चाहिए सी, और जब हमारे कार्य में गिरावट आ गई, एनर्जी में गिरावट आ गई, उस पॉइंट को हम कहते हैं डी पॉइंट। बच्चों ये आपको अच्छे से समझना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए डी थकान के कारण अधिकतम गिरावट, सी अधिकतम क्षमता है काम करने की और वहाँ पर एक स्थिरता आ जाती है, यानी उससे ज़्यादा काम हम, उससे ज़्यादा एनर्जी से काम हम नहीं कर सकते हैं। उसके बाद थर्ड नंबर पे है विश्राम या अंतराल की अवधि, जिसकी हमने अभी भी बात की कि जब हम कोई कार्य करते हैं तो कुछ अनुत्पादक रुकावटें आती हैं, यानी ऐसे इंटरप्शंस आते हैं जो अनप्रोडक्टिव होते हैं। कहने का आशय ये है कि अगर हम वो अंतराल नहीं लेते हैं तो कार्य के लिए एनर्जी भी ज़्यादा लगेगी, कार्य भी ढंग से नहीं होगा, या हो सकता है कार्य इनकम्प्लीट भी रह जाए। इसलिए ये अंतराल बहुत ज़रूरी है। इसकी आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी या मियाद बहुत महत्वपूर्ण होती है। कहने का आशय ये है कि जो अंतराल है वो कितने समय का है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अंतराल बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल हम आपको रिसेस दें केवल फाइव मिनट्स की स्कूल में, कैसा लगेगा आपको? आपको लगेगा ना इससे अच्छा तो नहीं देते। क्यों? क्योंकि आपको लगेगा मैं इसमें वॉशरूम भी जाके आऊँ, पानी भी पी के आऊँ, मेरे किसी फ्रेंड से बात भी करूँ, खाना भी खाऊँ, तो ये तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है।
तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है, उसकी जो ड्यूरेशन है, जो अवधि है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत लंबी भी नहीं होनी चाहिए। अगर हम आपको एक से डेढ़ घंटे का अंतराल दे दें, यानी ब्रेक दे दें, तो आपको नींद आने लगेगी, आप बोर हो जाएंगे, आपको सुस्ती आएगी और उसके बाद आप अपना आगे का काम या अंतराल के बाद की जो पढ़ाई है वो नहीं कर पाएंगे। इसलिए ऑफिसेज में मजदूर के साथ या घर में भी अंतराल का बहुत ध्यान रखा जाता है कि ना लंबी अवधि हो ना बहुत छोटी हो, लेकिन अंतराल होते बहुत ज़रूरी हैं। टी ब्रेक, कॉफ़ी ब्रेक, अलग-अलग ब्रेक्स के नाम से इनको हर कंपनी में हर जगह पे अलग-अलग नाम दिया जाता है। अब हम बात कर रहे हैं फोर्थ पॉइंट, जो कि है कार्य का सरलीकरण, यानी कि simplification of work, the most important topic of this chapter. क्यों इंपॉर्टेंट है ये? क्योंकि एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपसे पूछा जाता है डिटेल्ड क्वेश्चन में कि कार्य के सरलीकरण के बारे में बताइए। और दूसरी इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि अगर आप इसे समझ लेते हैं तो आप अपने सारे काम ईजिली कर लेते हैं, कम एनर्जी में कर लेते हैं और कम टाइम में कर लेते हैं। तो ये आपके रूटीन लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, इसे हम दो तरीके से समझ सकते हैं। पहला तरीका तो ये है कि हम अधिक काम करें, यानी एनर्जी तो हम उतनी ही यूज़ कर रहे हैं, टाइम भी हम उतना ही यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हम काम अधिक कर रहे हैं। और सेकंड क्या है कि हम काम तो उतना ही कर रहे हैं, लेकिन हम कम एनर्जी में और कम टाइम में कर रहे हैं। दोनों में से हम किसी को भी अपना सकते हैं। आइए देखिए आपकी बुक में क्या लिखा हुआ है। कार्य करने की सबसे सरल, आसान और अति शीघ्र विधि से करने की जो चेतन कोशिश है उसे कहा जाता है कार्य का सरलीकरण। ये इसकी परिभाषा है कि किसी भी काम को करने के लिए हम ऐसी टेक्निक, ऐसी विधि को अपनाएं जो सबसे सरल हो, आसान हो और जिससे कार्य जल्दी होता हो। अगर हम ऐसी कोई कोशिश करते हैं तो उसे कहते हैं कार्य का सरलीकरण। इसका आशय दो महत्वपूर्ण संसाधनों से, यानी कि समय और मानव ऊर्जा, यानी कि टाइम और एनर्जी, उसके कॉम्बिनेशन और उसके मैनेजमेंट से है। इसका उद्देश्य ये होता है कि समय और ऊर्जा की निर्दिष्ट मात्रा में अधिक से अधिक काम निष्पादित करना, यानी कि समय हम उतना ही ले रहे हैं, एनर्जी भी हम उतनी ही ले रहे हैं, लेकिन काम हम अधिक कर रहे हैं। उसके बाद है निर्धारित काम को पूरा करने के लिए, यानी कि अब हम काम तो उतना ही कर रहे हैं, लेकिन टाइम और एनर्जी है उसकी जो मात्रा है उसको घटाया बढ़ा रहे हैं। इसके हम अलग-अलग स्टेप्स करेंगे, अलग-अलग बहुत सारे एग्जाम्पल्स करेंगे हमारी अगली वीडियो में। तो अगली वीडियो में हम इसकी डिटेल से बात करेंगे कार्य के सरलीकरण की। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.